अरे बच्चों, कैसे हो आप? कोरोना की वजह से आप सभी अपने घर पर अपने परिवार के साथ वक्त बिता रहे होंगे। तो आपके परिवार में कौन कौन है? पता है आपके परिवार में आप, आपकी मम्मी, आपके पापा और आपका भाई एक साथ रह रहे हों। तो ऐसा परिवार जिसमें माँ, पिता एवं उनके बच्चे एक साथ रह रहे हों, उन्हें एकल परिवार या न्यूक्लियर फैमिली कहते हैं। हो सकता है कुछ बच्चे ऐसे परिवार में रह रहे हों जिसमें मम्मी, पापा बच्चों के साथ उनके दादा, दादी, चाचा, चाची और उनके बच्चे एक साथ एक ही परिवार में रह रहे हों। ऐसा परिवार जिसमें मम्मी, पापा बच्चों के साथ उनके दादा, दादी, चाचा, चाची और उनके बच्चे एक साथ एक ही परिवार में रह रहे हों, उन्हें संयुक्त परिवार कहते हैं। हेमलाल करीब नौ वर्ष का बालक है और वह अपने घर के सामने अपने साथियों के साथ खेल रहा है। उसके घर कुछ मेहमान आते हैं। हेमलाल सहमा हुआ अपने घर में प्रवेश करता है। तभी उसकी माँ बोलती है, हेमलाल तुम किनारे क्यों खड़े हो? ये तुम्हारी मौसी, ये तुम्हारे मौसा और ये तुम्हारी मौसेरी बहन है जो चतरा से आए हैं। यहाँ आओ और सबों को प्रणाम करो। हेमलाल संकोचवश अपने मौसा और मौसी को प्रणाम करता है। शाम को हेमलाल अपने मम्मी पापा से पूछता है कि मौसा, मौसी और मौसेरी बहन किसको कहते हैं, क्योंकि आज से पहले उसने इन्हें कभी नहीं देखा था। तो बच्चों, हेमलाल के प्रश्न का उत्तर क्या आप दे सकते हैं कि मौसी, मौसा और मौसेरी बहन कौन है? हाँ, आपकी माँ की जो बहन हुई वो आपकी मौसी हुई और मौसी की शादी जिनसे हुई है यानी मौसी के जो पति हैं वे आपके मौसा जी और मौसी की जो बेटी वे आपकी मौसेरी बहन। तो, तो चलिए अब कुछ रिश्ते नाते आपको ढूंढने हैं। आपकी माँ की बहन आपकी क्या हुई? आपके पापा की बहन आपकी क्या हुई? आपकी माँ के भाई से आपका क्या रिश्ता हुआ? आपके पापा के भाई से आपका क्या रिश्ता हुआ? माँ की माँ आपकी कौन है? पापा की माँ आपकी कौन है? आपकी माँ के पिता आपके कौन है? और पापा के पापा आपके कौन हुए?
अच्छा, अब हम कुछ सोचते हैं। क्या सोचना है? आपको सोचना है कि आप अपने किन किन रिश्तेदार रिश्तेदारों से परिचित हो। दूसरा, आपको सोचना है कि अभी तक कौन कौन से ऐसे रिश्तेदार हैं जिन्हें आपने अभी तक नहीं देखा है। फिर आपको पता करना है कि आपके साथियों के जो रिश्तेदार हैं वे कहाँ कहाँ रहते हैं और आपके परिवार के लोगों की क्या उम्र है, उसके साथ उनके नाम लिखें। आइए अब हम मिलते हैं सुमन से। सुमन के पिता डाकघर में काम करते हैं। वह हजारीबाग में एक किराए के मकान में अपनी माँ, अपने पापा और अपनी बहन के साथ रहता है। सुमन का मन बिल्कुल नहीं लग रहा, क्योंकि अभी यहाँ आए कुछ ही दिन हुए हैं और यहाँ कोई मित्र भी नहीं है। उसे हमेशा अपने गांव की याद आती है। गांव में सुमन के दादाजी, सुमन की दादी माँ, सुमन की चाची, सुमन के चाचा जी और सुमन के चचेरे भाई बहन, इन सब की याद सुमन को बहुत आती है। पूरे परिवार में सबसे लंबे सुमन के चाचा गणपत राय है, जबकि उनकी चाची छोटे कद की थी। चाचा कभी-कभी चाची को छुटकी कहकर बुलाते हैं। इससे इन दोनों में झगड़ा भी हो जाता है, जबकि चाची विनम्र स्वभाव की है। सुमन को अपने पड़ोस के चाचा की भी बहुत याद आती है। वे जोर जोर से हंसते थे और चाची के हाथ का बना पुआ सुमन को बहुत पसंद था। तो बच्चों, सुमन का परिवार आपने देखा कि सुमन के परिवार में बहुत सारे सदस्य हैं और उनके शरीर की बनावट अलग-अलग है और उनका स्वभाव भी अलग-अलग है। तो बच्चों, आप भी अब अपने परिवार के सदस्यों की शारीरिक बनावट और उनके अच्छे व्यवहार व गुणों का अवलोकन कर सकेंगे। चलिए तो अब आप पता कीजिए कि आपके परिवार में सबसे ज़्यादा कौन बोलता है। आप यह भी पता कीजिए कि आपके परिवार में सबसे अच्छा खाना कौन पका सकता है, आपके परिवार में सबसे लंबा कौन है और आपके परिवार में सबसे छोटे कद का कौन है। तो बच्चों, आज हमने रिश्ते नाते पाठ एक में हेमलाल और सुमन के परिवार के बारे में जाना। आप अपनी पाठ्य पुस्तक से इस पाठ को एक बार जरूर पढ़ें। धन्यवाद।